गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GNDU second semester, fourth semester और सिक्स सेमेस्टर एग्ज़ाम्स के बारे में। तो इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। चलो शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता ही है, बस दो वीक्स बाद आपके Even Semester Exams शुरू हैं। तो अब हम बात करते हैं कि क्या Even Semester Exams Hard होते हैं या फिर इजी। तो हम आप सबको बता दें कि अगर ओड सेमेस्टर जैसे फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर से कंपेयर किया जाए तो Even सेमेस्टर जो होते हैं सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर इजी होते हैं। मतलब ये है कि ओड सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स थोड़े हार्ड होते हैं और Even सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स थोड़े इजी होते हैं। फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर हार्ड होते हैं और सबसे ज़्यादा सप्ली भी इन्हीं सेमेस्टर्स में आती है। और second semester, fourth semester, six semester थोड़े इजी होते हैं और कम सप्ली आती हैं इन सेमेस्टर्स में। जैसे कि फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर का सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न एक जैसा होता है और फर्स्ट सेमेस्टर में वो सबके लिए न्यू होता है और बहुत सारे बच्चे समझ जाते हैं और क्लियर पास हो जाते हैं और बहुत स्टूडेंट्स नहीं समझ पाते और उनकी सप्ली आ जाती है। फिर सेकंड सेमेस्टर में उनको पता होता है कि कैसे कैसे पेपर अटेंड करना है, जिससे वो उनको इजी लगने लगता है। और सेम वैसे ही थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न एक जैसा होता है, जिसकी वजह से थर्ड सेमेस्टर थोड़ा हार्ड होता है और उसके बाद फोर्थ सेमेस्टर इजी लगने लगता है स्टूडेंट्स को। और सेम वैसे ही फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर का सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न एक जैसा होता है, तो ज़्यादा फिफ्थ सेमेस्टर में मुश्किल आती है स्टूडेंट्स को, बाकी सिक्स सेमेस्टर उनको इजी लगता है। मतलब कि जब भी न्यू पैटर्न आता है तब तब एग्ज़ाम्स थोड़े हार्ड लगते हैं स्टूडेंट्स को, जैसे कि हर ओड सेमेस्टर में होता है, इसलिए Even सेमेस्टर स्टूडेंट्स को इजी लगता है। अगर हम पिछले कुछ सालों की बात करें तो सबसे ज़्यादा सप्ली ओड सेमेस्टर एग्ज़ाम्स में आती हैं स्टूडेंट्स की as compare to even semester exams. और Even Semester Exams में ही स्टूडेंट्स सबसे ज़्यादा मार्क्स लेकर आते हैं और अपनी परसेंटेज इंक्रीज़ करते हैं। बाकी एग्ज़ाम्स तो एग्ज़ाम ही होते हैं, आपने बस अच्छी तरह तैयारी करके जाना है। इस बार एग्ज़ाम देने से पहले आपको ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। आप एग्ज़ाम से कुछ दिन पहले ही स्टडी करना शुरू कर दो और अपना सिलेबस पूरा कर लो। और एग्ज़ाम देते टाइम बस इतना ध्यान में रखना कि पेपर पूरा अटेंड करके आना, जिससे आपके हंड्रेड परसेंट चांसेस बन जाएंगे पास होने के।
बाकी इस चैनल पर exam tips, important questions, syllabus, exam pattern, question paper की वीडियोस हम अपलोड कर ही रहे हैं कि आपकी हेल्प हो जाए और आपके बहुत ही अच्छे मार्क्स आएँ। तो टेंशन लेने की बात नहीं है, हम बैठे हैं यहाँ पर। कोई भी डाउट हो या फिर हेल्प चाहिए हो तो बस एक कमेंट कर देना, उसका सल्यूशन हम आपको बता देंगे। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी फ्रेंड्स के साथ, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया तो, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि हम जैसे कोई न्यू वीडियो आपके लिए लेके आएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.